Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दिल्ली से आने वाली जो भी अच्छे स्कूल हैं उनके वैकेंसीज की डिटेल में वीडियोस में कवर करने की कोशिश कर रही हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दिल्ली से जो भी कैंडिडेट हैं, अगर आप किसी ऐसे ग्रुप से जुड़े हुए हैं जहां पर दिल्ली टीचर जॉब सर्च करने वाले कैंडिडेट्स हैं ज़्यादा, तो उन ग्रुप्स में ये वीडियोस शेयर कर दिया करें जिससे उन तक ये वीडियोस पहुंच जाया करें। मेरी कोशिश रहेगी जितने भी अच्छे स्कूल हैं, बड़े स्कूल हैं, उन सब की वैकेंसीज दिल्ली से अलग से कवर कर दी जाए और दिल्ली मेंशन भी कर दे रही हूँ मैं थंबनेल में। तो अभी नई वैकेंसीज आई हुई हैं, इसमें ग्रेजुएट कोई भी है और बीएड है, BElEd है, एनटीटी है, मॉन्टेसरी ट्रेंड है, सभी अप्लाई कर सकेंगे। तो चलिए डिटेल्स चेक कर लेते हैं आगे। ये स्कूल का मेन जो है ना कैंपस है, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है जो वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट पर इनके दिए हुए हैं। और स्कूल का नाम है रघुवीर सिंह जूनियर मॉडर्न स्कूल, लेकिन इसमें primary teacher, pre primary teacher सभी के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं। वैकेंसीज जो आई हुई हैं वो टाइम्स ऑफ इंडिया में आती है, आप सभी को पता है। वेंसडे के दिन, बुधवार के दिन पब्लिश होती है न्यूज़पेपर में, टाइम्स एसेंट में, तो वहीं से मैंने उसकी इमेज पिक जो है ली हुई है और वही आपके साथ वीडियो में शेयर की जा रही है। मतलब आपको स्क्रीनशॉट लेनी होगी या फिर डिटेल्स नोट डाउन कर लेने होंगे, क्योंकि न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट है जो आपके साथ शेयर किया जा रहा है वीडियो में, तो आप स्क्रीनशॉट लें या फिर डिटेल्स नोट डाउन कर लें। RS junior modern school मैंने अभी जस्ट अभी आपको बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर दिखाई है। हुमायूं रोड दिल, new दिल्ली में double one triple zero three pin code है। अब इसमें ठीक से समझेंगे, प्राइमरी टीचर के लिए है, लेकिन इसमें बीएड वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए बीएड प्राइमरी में एक तो अलग ही केस चल रहा है कि बीएड वाले प्राथमिक में है ही नहीं एलिजिबल यहाँ पर, लेकिन उल्टा है कि सिर्फ बीएड का ही ऑप्शन दिया है, दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं दिया, डीएड डीएलएड ऑप्शन ही नहीं दिया। तो अभी भी ऐसा हो रहा है दिल्ली पब्लिक स्कूल में या बड़े स्कूल्स में जो है ना, प्राइमरी में बीएड ही ले रहे हैं। Four to five years minimum four year experience मांग रहे हैं। प्रेफरेबली अगर ग्रेजुएट रहेगा तो चलेगा, ट्वेल्थ पास है तो भी, क्योंकि इन्होंने प्रेफरेंस में लिखा है ग्रेजुएट। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, बीएड है, तो ट्वेल्थ पास में बीएड कैसे होगा ना। तो प्रेफरेबली ग्रेजुएट किसी भी सब्जेक्ट में, जो भी यहाँ पर लिखा है इंग्लिश, मैथ्स या हिंदी या साइंस, और इसके बाद अगर दूसरे सब्जेक्ट में भी ग्रेजुएट है मान लेते हैं, लेकिन आपको लग रहा है कि ठीक है आप मैथ्स पढ़ा सकते हैं, होता है ना प्राइमरी लेवल का मैथ्स पढ़ा लेते हैं, आप कॉमर्स ग्रेजुएट हैं लेकिन आपको लग रहा है कि ठीक है आप प्राइमरी लेवल का हिंदी पढ़ा सकते हैं, साइंस पढ़ा सकते हैं, इंग्लिश पढ़ा, तो इस तरीके से अगर दूसरे ग्रेजुएट भी हैं दूसरे सब्जेक्ट से लेकिन बीएड किया हुआ है और साथ में फोर इयर्स मिनिमम एक्सपीरियंस है तो PRT के लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्री प्राइमरी टीचर के लिए BElEd वाले कर सकते हैं, ग्रेजुएट हैं अगर मॉन्टेसरी ट्रेंड है, नर्सरी ट्रेंड है या बीएड है या BElEd है, फोर ईयर मिनिमम एक्सपीरियंस है तो प्री प्राइमरी के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दोनों ही ऐसे जॉब है जिसमें बीएड BElEd सभी अप्लाई कर पाएंगे। फिर काउंसलर की वैकेंसी है, इसके लिए टू इयर्स एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन साइकोलॉजी में होना चाहिए।
एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की है तो ये देख लें कौन से कैंडिडेट के लिए सुटेबल है। बैचलर डिग्री होना चाहिए और फाइव ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो अकाउंट असिस्टेंट तो बीकॉम कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, तीन साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं। अब इसमें कैसे अप्लाई करना है, कुछ नहीं करना, ये ईमेल आईडी दी हुई है। पाँच दिनों के अंदर अंदर इस ईमेल आईडी पे आपको अपनी बायोडेटा, अपडेटेड बायोडेटा जो ना शेयर कर देनी है। आर एस जे ये स्कूल का जो नाम है उसका फर्स्ट लेटर लिया इन्होंने, R S J M S recruitments two thousand twenty four at the rate Gmail dot com पे आप बायोडेटा शेयर करेंगे। जब आप बायोडेटा शेयर करेंगे तो उसे सिंगल पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी पेस्ट करेंगे, सिंगल पीडीएफ में होना चाहिए वो। और ईमेल पे जब आप सब अप्लाई करेंगे तो आप लिखेंगे एप्लीकेशन, जो सब्जेक्ट लाइन होती है ना ईमेल की, उसमें application for the post of suppose PRT English at school का नाम न्यू दिल्ली हुमायूं रोड, ऐसा। इसके बाद जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हो गए उनको टेलीफोन से बुलाएंगे वो या फिर ईमेल से बुलाएंगे। अब एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें, क्या होता है ना, फेक कॉल्स भी बहुत आते हैं, किसी स्कूल का नाम लेके किसी दूसरे जगह से फेक कॉल आते हैं, तो इसलिए हमेशा स्कूल ही विजिट करें। सबसे पहली चीज़, कोई बुलाए तो स्कूल विजिट करें। दूसरी चीज़, फीस किसी को नहीं देना। इन्होंने अगर एडवर्टीजमेंट में फीस नहीं मांगी है तो बीच में कोई आपको फ़ोन करके मांगता है कि फीस दे दें वगैरह, तो फीस पेमेंट नहीं करनी है, स्कूल ही विजिट करना है अगर जब इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। और तीसरी चीज़ ये है कि हमेशा किसी ना किसी को साथ लेके जाएं जब आप इंटरव्यू के लिए जाएं। इंटीमेटिंग द डेट और interview time of interview based on the requirements and applicable service rules. अभी इन्होंने सैलरी मेंशन नहीं की हुई है, तो यही है, स्क्रीनशॉट आप ले चुके होंगे आई होप। तो प्राइमरी टीचर के लिए बीएड अप्लाई कर सकते हैं, चार साल एक्सपीरियंस मांग रहे हैं। प्री प्राइमरी टीचर के लिए भी बीएड अप्लाई कर सकते हैं, ये अलग ही रूल है इनका। Montessori train, nursery train, BElEd सभी अप्लाई कर सकते हैं। तो बेसिकली इसमें बीएड वाले CTET टेट कुछ नहीं मांग रहे हैं, और बेसिकली इसमें सभी कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे प्री प्राइमरी। जिनको अर्जेंट जॉब की रिक्वायरमेंट प्री प्राइमरी में भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बीएड ले ही रहे हैं, बीएल हाँ डीएड डीएलएड के लिए कुछ नहीं है। तो ठीक है, वो आपने स्क्रीनशॉट ले ली होगी पूरे सेक्शन की।